Welcome back to my channel. बात कर लेते latest update S R M J triple E का एग्ज़ाम के बारे में, जो कि मेनली आज कंडक्ट होगा ऑफिशियली। एंड अगर हम बात करें आज जो आपका एग्ज़ाम है वो मेनली Phase 1 के लिए कंडक्ट होने वाला है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि पेपर का पैटर्न क्या होने वाला है, पेपर के टाइमिंग्स क्या होने वाले हैं एंड कुछ Exam day guidelines जो कि आपको फॉलो करनी है। तो चलिए करते वीडियो को शुरू। तो सबसे पहले जो है SRM IST जो है उसने हमने स्टार्ट कर दिया अपना Phase 1 का SRMJEEE का एग्ज़ाम आज से। एंड official website के आपको सारी जो डिटेल्स वगैरह पता चल जाएंगी। तो इस वीडियो में मैं आपको सारी डिटेल्स ही बताने वाली हूँ। अगर हम बात करें जो SRM Institute of Science and Technology है वो अपना Phase 1 का एग्ज़ाम आज से शुरू करेगी। एंड ये एग्ज़ाम जो है वो remote proctored एग्ज़ाम होने वाला है due to COVID nineteen crisis. And ये पिछले साल भी जो था ये सेम रिपोर्ट प्रॉक्टर्ड टेस्ट ही हुआ था जो कि इस साल हो रहा है। ये जो आपका एग्ज़ाम है वो मेनली कंडक्ट होने वाला है दो फेजेस में, एक आज जनवरी 8 एंड कल जनवरी 9। जो SRMJEEE का Phase 1 का एग्ज़ाम है will also be conducted tomorrow January 9 2022। तो आज भी आपका एग्ज़ाम है और कल भी एग्ज़ाम है। जो टाइमिंग्स होने वाले हैं आपके एग्ज़ाम के वो है आज दोपहर 1 बजे से लेकर 3:30 बजे तक। तो करीबन हम मान के चले 2.5 घंटे तक का आपका पेपर होने वाला है। उसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं SRM IST जो है वो अपना कंडक्ट करेगी SRMJEEE का 2020 का exam in 3 phases. Phase 1 जो है वो मेनली आज से है। फेज़ 2 जो है मतलब आज और कल है Phase 1। फेज़ 2 जो है वो अप्रैल 23 एंड 24 को होगा। एंड फेज़ 3 जो होगा वो mainly June 25 and June 26 होगा। आगे अगर हम बात करें एग्जाम टाइमिंग्स के बारे, बारे में तो आपका जो एग्जाम है मेनली आज और कल 2 दिन होने वाला है Phase 1 का, 1 बजे से लेकर 3:30 बजे तक। एंड Exam date की अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर, तो Exam date जो है आज आपकी है एक तो जनवरी 8 एंड जनवरी 9 2022। एग्ज़ाम के पैटर्न के बारे में अगर हम देख लेते हैं यहाँ पर, जो एग्ज़ाम ड्यूरेशन है वो मेनली एग्ज़ाम आपका 2.5 घंटे का होने वाला है। Will the Question Paper will be in multiple choice format, मतलब कि जो वाइल आपको जो Question Paper है वो मल्टीपल चॉइस फॉर्मेट में होने वाला है, मतलब MCQ based. Question Paper में जो है मेनली कुछ सब्जेक्ट्स होंगे, जैसे कि फिजिक्स के क्वेश्चंस होंगे, केमिस्ट्री के, मैथ्स के, इंग्लिश के एंड जनरल एप्टीट्यूड के। मैंने प्रीवियस ईयर जो है कुछ क्रैश कोर्सेज भी स्टार्ट किए थे, तो आप उनके वीडियोस जो है डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो आप उसे भी चेकआउट कर सकते हो। इसी के साथ आप जो है मेरे एक दूसरे चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एज वेल एज अगर आप इंस्टाग्राम पर हो तो आप इंस्टाग्राम पर जो है मुझे फॉलो कर सकते हैं, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इसी के साथ अगर हम मेनली बात करें यहाँ पर Exam day guidelines के बारे में, जो कि मेनली मैंने आपको बताना है इस वीडियो में, तो मेनली आपको जो सिस्टम है और लैपटॉप जो है वो अच्छे से अपडेटेड होना चाहिए।
अच्छी रैम होनी चाहिए और एक अच्छा स्पेस होना चाहिए आपके लैपटॉप में। अगर आपके लैपटॉप में स्टोरेज कम है तो आप जो है उसे डिलीट कर सकते हो। बहुत से बच्चे पूछते हैं फ़ोन से क्या वो दे सकते हैं? नहीं, तो फ़ोन में आप जो है पेपर नहीं दे पाओगे क्योंकि जो है मेनली एस ई बी जो होता है सॉफ्टवेयर, उसे आपको डाउनलोड करना पड़ता है, जो कि most of the time phones में डाउनलोड नहीं हो पाता। कैंडिडेट्स जो है have their phone in switch on, मतलब कि आपका फ़ोन भी जो है स्विच ऑन होना चाहिए ताकि जो है आपके जो मेन ऑफ द डिटेल्स होंगी वो सारे आपके मेल पे आएंगे, जो कि आपके फ़ोन से लॉगिन होगा। And official might also call aspirants prior to the exam. तो आपको कुछ टाइम पहले एग्जाम से पहले भी कॉल किया जा सकता है अगर उन्हें कुछ भी सस्पिशन लगता है या कुछ भी उन्हें बताना हो रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में। Candidates will be observed during the test. तो ये बात याद रखना है कि आपके आसपास कोई भी डिस्टर्बेंस ना हो एंड आप किसी से बातें वगैरह ना करो एग्जाम देते समय। एस्पिरेंट्स मस्ट मेक इंश्योर, मतलब कि मेक श्योर करना है उन्हें क्योंकि आसपास कोई भी बुक ना हो, कोई भी नोट्स ना हो, कोई भी आंसर्स ऐसी जगह ना हो कि आपको जो है बाद में टर्मिनेट कर दिया जाएगा अगर आप चीटिंग केस में पकड़े जाते हो तो। अगर हम बात करें S R M J triple E है क्या आखिर, तो ये as mention SRMJEEE 2020 जो नोटिफिकेशन है, it is a university level examination जो मेनली कंडक्ट होता है for admission in under graduate B tech programs offered in S R M I S T Chennai, जिसके डिफरेंट डिफरेंट सेंटर्स वगैरह शो अप कर रखे हैं, जैसे कि N C R campus Ghaziabad UP, S R M university Sonipat Haryana, S R M university Andhra Pradesh. जो S R M I S T है वो मेनली स्टार्ट हुआ है, स्लॉट बुकिंग उसके प्रोसेस की स्टार्ट हो चुकी थी एंड अब Phase 1 का एग्जाम आज से शुरू होने वाला है। जो आपका रिजल्ट है ये भी कुछ टाइम में रिलीज हो जाएंगे। एंड अगर हम बात करें अर्लियर जो है SRMJEEE का application form जो 2022 का था वो मेनली रिलीज हुआ था नवंबर 16 2021 में, एंड जो लास्ट डेट थी अप्लाई की वो थी जनवरी 2 2022। एंड आज से आपका एग्जाम शुरू हो रहे हैं Phase 1 के लिए। All the best for exams. कोई भी चीटिंग की मतलब की तैयारी मत करना एंड अपने एग्जाम्स पे ज़्यादा से अच्छा फोकस करना। करते हैं इसी के साथ वीडियो को एंड। अगर आपके पास अभी पेपर के लिए टाइम हो तो आप क्रैश कोर्सेज को एक बार चेकआउट कर सकते हो, जिसका लिंक आपको प्लेलिस्ट का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप मेरे न्यू चैनल को भी चेकआउट कर सकते हो एंड उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो अगर वो आपको अच्छा लगे तो। एंड आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तब तक के लिए stay safe, stay positive and all the best for your exams. Thanks for watching. Bye bye.